कि रो रहा था एक इंसान, ऐसा क्या अपकर्म किया, मेरी सुंदर सी दुनिया में हाय बेटी ने जन्म लिया। जय बाबा केदारनाथ।
जय बाबा केदारनाथ।
तो उत्तराखंड की वादियों से, उत्तराखंड की वादियों से एक छोटा सा शायर गुलशन आया है। उत्तराखंड की वादियों से एक छोटा सा शायर गुलशन आया है, साथ में चुन चुन के उन सुरम्य वादियों के शब्दों को लाया है, साथ में चुन चुन के उन सुरम्य वादियों के शब्दों को लाया है। और मेरे शब्दों के जाम को धीमे धीमे पीजिएगा, मेरे शब्दों के धाम को धीमे धीमे पीजिएगा, और कहीं हो जाए अगर गलती मुझसे तो मुझे माफ़ कीजिएगा, और कहीं हो जाए अगर गलती मुझसे तो मुझे माफ़ कीजिएगा। और किस चीज़ पे है मेरी कविता ये मैं बताता हूँ, किस चीज़ पे है मेरी कविता ये मैं बताता हूँ। स्त्री के मर्म को आज समझाता हूँ, स्त्री के मर्म को आज समझाता हूँ। तो इससे पहले कि मैं अपनी कविता शुरू करूँ, सर की नज़र एक छोटा सा शायर मैडम के लिए कि नज़र ने नज़र को नज़र भर के देखा, नज़र ने नज़र को नज़र भर के देखा, नज़र को नज़र की नज़र लग गई। नज़र ने नज़र को नज़र भर के देखा, नज़र को नज़र की नज़र लग गई। और तुम्हारी नज़र का असर था कुछ इस कदर मुझ पर, तुम्हारी नज़र का असर था कुछ इस कदर मुझ पर कि इस दिल में मोहब्बत की आग लग गई, कि इस दिल में मोहब्बत की आग लग गई। कि प्राण है जनजीवन का जो, कि प्राण है जनजीवन का जो, जो नभ जल थल में वास करे। प्राण है जनजीवन का जो, जो नभ जल थल में वास करे, धराधूरी वायु के रूप में, धराधूरी वायु के रूप में जनमानस कल्याण करे, धराधूरी वायु के रूप में जनमानस कल्याण करे। रहे समर्पित अग्रण होकर, रहे समर्पित अग्रण होकर शत्रु पर जो वार करे, और शक्तिमान होने पर भी, शक्तिमान होने पर भी शांत रूप में वास करे, शक्तिमान होने पर भी शांत रूप में वास करे। ऐसी पराशक्ति बिना जिसके, ऐसी पराशक्ति बिना जिसके शिव भी शव के समान है, वो स्त्री कोई बोझ नहीं, वो स्त्री कोई बोझ नहीं, एक वरदान है। वो स्त्री कोई बोझ नहीं, अपितु एक वरदान है। कि आँखों की ज्योति से लेकर, आँखों की ज्योति से लेकर प्राणवायु का सार है, आँखों की ज्योति से लेकर प्राणवायु का सार है, कि संसार का एकमात्र अंश नहीं वो, अपितु सारा संसार है। संसार का एकमात्र अंश नहीं वो, अपितु सारा संसार है। कि गुंजायमान जिसकी ध्वनि से ओम, गुंजायमान जिसकी ध्वनि से ओम, जिससे सुर और राग है, गुंजायमान जिसकी ध्वनि से ओम, जिससे सुर और राग है, ऐसी मातृशक्ति को जान पाया ये मेरा सौभाग्य है, ऐसी मातृशक्ति को जान पाया ये मेरा सौभाग्य है।
कि आजकल ना कुछ एक छोटी सी कल्पना बनी हुई कि बेटी पैदा हो गई, क्या हो गया, बेटा होना चाहिए था, है ना। तो उसी पे मैंने कुछ लिखा है कि रो रहा था एक इंसान, कि रो रहा था एक इंसान, ऐसा क्या अपकर्म किया, मेरी सुंदर सी दुनिया में हाय बेटी ने जन्म लिया, मेरी सुंदर सी दुनिया में हाय बेटी ने जन्म लिया। कहता बेटे की चाह में, कहता बेटे की चाह में कितने थे धर्म किए, कहता बेटे की चाह में कितने थे धर्म किए, वंश आगे बढ़े मेरा इसलिए थे शुभ कर्म किए, वंश आगे बढ़े मेरा इसलिए थे शुभ कर्म किए। हर चौखट पे ईश्वर की, हर चौखट पे ईश्वर की मैंने था पुण्य का कर्म किया, हो गए वो सर्व निष्फल क्यों बेटी ने जन्म लिया, हो गए वो सब निष्फल क्यों बेटी ने जन्म लिया। रे मूर्ख अज्ञानी तेरी गूढ़ सोच कितनी छोटी है, रे मूर्ख अज्ञानी तेरी गूढ़ सोच कितनी छोटी है, अगर भाग्य से होता बेटा तो सौभाग्य से बेटी होती है, अगर भाग्य से होता बेटा तो सौभाग्य से बेटी होती है। समझाना चाहा उसे बहुत, समझाना चाहा उसे बहुत, पर सोच तो सोच होती है, समझाना चाहा उसे बहुत, पर सोच तो सोच होती है। होता है गर बेटा बुढ़ापे की लाठी, होता है गर बेटा बुढ़ापे की लाठी तो बेटी लक्ष्मी होती है, तो होता है गर बेटा बुढ़ापे की लाठी तो बेटी लक्ष्मी होती है। कि स्त्री और पुरुष संसार में एक दूसरे के पूरक हैं, कि स्त्री और पुरुष संसार में इस दूसरे के पूरक हैं, और जो ना समझे इस तथ्य को वो सर्वथा मूर्ख है, जो ना समझे इस तथ्य को वो सर्वथा मूर्ख है। धन्यवाद। जय उत्तराखंड।